दोस्तों आ चुका हूँ वीडियो के दूसरे पार्ट में और जैसा कि आप सभी जानते हैं पिछले वीडियो में हमने MCU के टॉप 10 गॉड्स को रैंक किया था, जिसमें से आज हम टॉप 5 गॉड्स को देखने वाले हैं। और अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर देख सकते हैं। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में हमने 10 से लेकर 6 तक की रैंकिंग की थी और यह वीडियो हम वहीं से कंटिन्यू करने वाले हैं। तो नंबर 5 पर है ऑल फादर ओडिन। ओडिन एसगार्ड का किंग है और पूरे 9 रियल्म्स का प्रोटेक्टर भी रह चुका है, इसलिए ओडिन को एसगार्ड का सबसे पावरफुल गॉड माना जाता है। ओडिन के पास पावरफुल वेपन गंगनीर है। इसके अलावा सर्टर और हेला जैसे पावरफुल कैरेक्टर को हरा चुका है। ओडिन इसके अलावा और भी कई सारी सुपर पावर्स का मालिक है। इसके बाद नंबर 4 पर है ईगो। इस कैरेक्टर को हमने Guardians of the Galaxy volume 2 में देखा था। ईगो एक सेलेस्टियल था जो कि दिखने में बाकी सेलेस्टियल से बहुत ही अलग था। उसने अपनी पावर्स की मदद से एक रियल प्लेनेट बना दिया था। इसके अलावा वो अपने डिफरेंट वर्जन भी बना चुका था, जिससे वह अलग अलग प्लेनेट में भेजकर अपनी पीढ़ी को बढ़ाने में लगा हुआ था। ईगो के पास अनलिमिटेड पावर सप्लाई का सोर्स था, जिसे वो अपने माइंड से कंट्रोल कर सकता था। कुल मिलाकर यह एक सेलेस्टियल ही था और सेलेस्टियल की पावर्स को MCU में गॉड का लेवल दिया गया है। बात करें नंबर 3 की, तो नंबर 3 पर है द वल्चर्स। इस कैरेक्टर की एक झलक Guardians of the Galaxy volume 1 में दिखाया गया था, लेकिन व्हाट इफ सीरीज में हमें इस कैरेक्टर को अच्छे से बताया गया है, जिसमें वल्चर्स को बहुत ही पावरफुल दिखाया गया है। इसके बारे में और भी जानकारी आपको सीरीज में मिलने वाली है। इसके बाद दूसरे नंबर पर है सेलेस्टियल। सेलेस्टियल एक ऐसा विंग है जो पूरे यूनिवर्स को ऑर्गेनाइज करता है। सेलेस्टियल ने अपने हाथों से पूरे ब्रह्मांड को क्रिएट किया है। इसके अलावा सेलेस्टियल ने इटर्नल्स को बनाया है, जिस इटर्नल्स को पृथ्वी पर गॉड माना जाता है। लेकिन सेलेस्टियल का मानना है कि इटर्नल्स उनकी सबसे कमजोर इन्वेंशन थी। इसी बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि सेलेस्टियल कितना ज्यादा पावरफुल है। इसके बाद पूरे MCU में अभी तक दिखाए गए पावरफुल गॉड्स में से नंबर 1 पर है इटर्निटी। इटर्निटी टाइम से पहले एग्जिस्ट करती आ रही है। इसका मतलब जो भी यूनिवर्स में चीजें या जीवन है वो सब इटर्निटी को रिप्रेजेंट करती है। सीधी भाषा में कहें तो MCU में इटर्निटी टाइम से भी परे है, इसीलिए इटर्निटी के पास पूरे ब्रह्मांड में कुछ भी करने की पावर्स है। उस पर टाइम का कोई भी असर नहीं होता है, क्योंकि टाइम को इटर्निटी ने ही बनाया है। यानी कि इटर्निटी को MCU के सबसे पावरफुल गॉड माना जाता है। तो ये थी फेज 1 से लेकर फेज 4 तक दिखाए गए top 10 most powerful gods का रैंकिंग वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। क्या है अपनी राय comment करके बता सकते हैं। जाते जाते वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।